क्रिकेट की दुनिया यानी GAME OF CRICKET में आपका स्वागत है। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम आज राजस्थान रॉयल्स के सामने होगी और ये मैच इतना बड़ा है कि इसी को खिताबी मुकाबला तक कहा जा रहा है, क्योंकि CSK आज का मैच जीती तो फिर फाइनल भी जीतना तय है, पक्का है। और ये किसी और ने नहीं बल्कि खुद कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने कहा है। और इसीलिए आज के इस बड़े मैच के लिए एक बार फिर से माही ने टीम भी बदल दी है, खिलाड़ियों को बदल दिया है। तो आपको बताते हैं आज के मैच में कैसी है धोनी की टीम और कैसे आज का मैच जीतकर खिताब भी जीत जाएगी धोनी की टीम। आप भी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को शेयर भी करें। अब MPL पर आप एक आईफोन जीत सकते हो और ये एक बार नहीं बल्कि हर रोज का ऑफर है। और अगर हमारे व्यूअर्स में से किसी को आईफोन मिल जाए तो कमेंट बॉक्स में thanks जरूर बोलना। करोड़ों जीतो या फिर जीत सकते हो, ये बहुत सारे फैंटेसी ऐप दावा करते हैं, लेकिन सच में देते हैं क्या? अब सच तो यही है कि सबसे आसान, सबसे रियल ऐप MPL ही है जो इस आईपीएल आपको लाखों जिता सकता है। यहाँ सबसे कम मार्जिन है, सबसे तेज ट्रांसफर, कोई फ्रॉड नहीं, रियल मनी, रियल लोग और सबसे बड़ी बात रियल विनर्स। तो जल्दी से लिंक पर क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कर लें। MPL पर आपको टीम बनाने में कोई परेशानी नहीं है। यहाँ दीप दास गुप्ता जैसे एक्सपर्ट्स हैं जो हर मैच के लिए टीम बनाकर देते हैं। हमने भी तीस टीमें बनाई थी जिसमें से चौबीसवीं टीम ने दस हजार जिता कर दिए। हमने कैसे टीम बनाई वो आप भी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आप भी टीम बनाओ और हमारी तरह खूब जीतो। तो आज आईपीएल में दो मुकाबले हैं। पहला दिल्ली और मुंबई के बीच मेगा रोमांचक मैच चल रहा है, तो वहीं दूसरे मैच में चेन्नई और राजस्थान आमने सामने है, जिसमें CSK की जीत चेन्नई को खिताब भी जिता देगी। महेंद्र सिंह धोनी की टीम CSK पॉइंट्स टेबल में अभी टॉप पर है और अगर आज का मैच जीतती है तो फिर CSK हर हाल में टॉप टू फिनिश करेगी। और इसका मतलब ये हुआ कि धोनी की टीम को फाइनल में पहुंचने के लिए दो मौके मिलेंगे। और जब जब धोनी की टीम ने टॉप टू में फिनिश किया है तब तब धोनी की टीम फाइनल में पहुंची है, और जब धोनी की टीम नंबर वन रही है तो उस बार खिताब भी अपने नाम किया है और यही इस बार भी होने वाला है। पिछले मैच के बाद धोनी ने कहा था कि उनकी टीम टॉप टू पर फोकस कर रही है और वही हमारे लिए टाइटल जीतने जैसा होगा, क्योंकि प्लेऑफ में खेलना हमें और ज्यादा पसंद आता है। यानी कि आज का मैच CSK और धोनी की खिताब के लिए दावेदारी तय करने वाला है और इसीलिए आज का मैच हर हाल में जीतने के लिए धोनी ने टीम भी बदली है। अब टीम क्या है वो भी देखिए। तो सबसे पहले ओपनिंग पेयर की बात करते हैं। अब धोनी के साथ सबसे अच्छी बात यह है कि जो अच्छा चल रहा है माही उसे छेड़ते नहीं और इसीलिए अच्छा चलने ही देते हैं। अब Ruturaj Gaikwad, Faf du Plessis यहां पर ओपन करेंगे, इसमें कोई बदलाव फिलहाल तो बिल्कुल नहीं है और सीजन में भी आगे होता हुआ नहीं दिख रहा है। तीसरे नंबर पर मोइन अली की जगह पक्की है, मोइन पर माही का भरोसा बना हुआ है। चौथे नंबर पर अंबाती रायडू, पांचवें नंबर पर सुरेश रैना की भी जगह पक्की है। इन दोनों खिलाड़ियों पर भी धोनी का भरोसा लंबे समय से है और आगे भी बने रहने वाला है। धोनी खुद छठे नंबर पर खेलने आएंगे, जो कि पिछले मैच में छक्के से मैच जिताकर सबके दिलों पर राज कर रहे हैं। वहीं सातवें नंबर पर CSK के नए फिनिशर सर रविंद्र जडेजा खेलने आएंगे, जो कि पूरी तरह से धोनी के फुटस्टेप्स पर फॉलो कर रहे हैं।
अब ये रही बैटिंग ऑर्डर की बात, जिसमें जड्डू और मोइन के रूप में दो ऑलराउंडर भी हैं। अब गेंदबाजों की बात करते हैं तो यहां पर दो बदलावों की खबर आ रही है। महेंद्र सिंह धोनी ने आज फिर से ड्वेन ब्रावो को आराम दिया है और आज एक बार फिर से सैम करन की टीम में वापसी हो रही है और ये बदलाव पूरी तरह से कंफर्म है। कंफर्म खबर आपको बता रहे हैं। दूसरा बदलाव जोश हेजलवुड के रूप में भी हो सकता है। जी हां, खबर है कि पिछले मैच के player of the match Hazlewood को भी आराम दिया जा सकता है और अबू धाबी के स्पिन फ्रेंडली विकेट पर इमरान ताहिर को खेलने का मौका मिल सकता है। और अगर धोनी ने तेज गेंदबाजी पर ही भरोसा जताया तो फिर अफ्रीका के लुंगी एंगीडी को यहां पर खिलाया जा सकता है। हां, हेजलवुड को आराम दिया जाएगा, ये लगभग तय हो चुका है। वहीं इसके बाद दो तेज गेंदबाज टीम में बने हुए हैं। भारत के शार्दुल ठाकुर और दीपक चाहर की जोड़ी मैदान में यहां भी नजर आएगी। दोनों पर ही धोनी जबरदस्त फेथ रखते हैं। दोनों खिलाड़ियों ने हमेशा धोनी के भरोसे को कायम भी रखा है और यहां भी यही दोनों खिलाड़ी मैदान में CSK के लिए गेंदबाजी में ओपन करेंगे। तो कुल मिलाकर आज CSK की टीम में दो बदलाव होते हुए नजर आएंगे और आज का मैच जीतकर धोनी की CSK सीधे खिताब ही जीत डालेगी, ये तय माना जा रहा है। तो आपका इस टीम पर, इस मैच पर क्या कहना है, कमेंट करके आप भी जरूर बताएं और वीडियो को शेयर भी करें। आपने भी MPL पर अभी तक टीम नहीं बनाई तो अभी के अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड करो और टीम बनाओ। आईफोन जीतने का पूरा मौका है। क्रिकेट के हर नए अपडेट के लिए GAME OFCRICKET को सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि सिर्फ आपको मिले GAME OFCRICKET की हर खबर सबसे पहले।